एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगी, आपने बहुत सारे जो है वीडियोस सुनी भी होंगी और बहुत सारे जो है आपने जगहों पे पढ़ा भी होगा कि पानी जो है ये कितना इम्पोर्टेंट है हमारे शरीर के लिए। दोस्तों, पानी का यूज़ जो है हम आ, खाना बनाने के साथ साथ जो है नहाने के लिए, अपने डेली यूज़ के लिए और साथ ही साथ जो है पेड़ पौधों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है वाटर। जिस तरह से जो है दोस्तों हमारे शरीर के अंदर जो है ब्लड ज़रूरी है, उसी तरह से जो है हमारे शरीर के अंदर पानी भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। तो आज मैं आपको दोस्तों बताऊंगी कि पानी के यूज़ हमने किस तरह से करना है और जो है पानी का हमारे शरीर के अंदर क्यों इतना महत्व है और हमारे जो है पानी से जुड़ी कुछ बातें आपको बताऊंगी जिनको ध्यान में रख के जो है आप अपने शरीर को हेल्दी और फिट बना सकते हो। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना भी ना भूलें। साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, पानी का जो होता है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्सेस है हमारी डेली लाइफ के लिए, हमारे डेली रूटीन के लिए जो है हमें पानी की आवश्यकता पड़ती है। और पानी ही एक एक ऐसा माध्यम है जिससे जो है हम भोजन के बिना जो है हम रह सकते हैं, लेकिन पानी के बिना हम नहीं रह सकते हैं। भोजन के बिना आप लगभग कम से कम दस पंद्रह दिन आराम से निकाल लोगे, पर पानी के बिना जो है शायद एक या दो दिन भी मुश्किल से निकाल पाएंगे। तो पानी जो होता है दोस्तों, ये हमारे शरीर के अंदर जो है सत्तर परसेंट पानी जो है हमारा शरीर पानी का ही बना हुआ है। तो हमारे शरीर को जो है आपने बुज़ुर्गों से भी सुना होगा और या पढ़ा भी होगा कि जो है पानी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपके शरीर के अंदर जो है कहीं पे भी पिंपल्स हो रहे हैं या आपको जो है किडनी से संबंधित दिक्कतें हो रही है, पेट से संबंधित प्रॉब्लम हो रही है या किसी भी तरह की आपको जो है शरीर के अंदर दिक्कत रहती है या आप कोई दवाइयाँ यूज़ कर रहे हैं, तब भी जो है आपको पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। और लोग ये भी कहते हैं कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पानी का यूज़ करें, पानी पिएं और पानी से जो है आपके शरीर के आधे से ज़्यादा रोग ख़त्म हो जाते हैं। और ये सच्चाई है दोस्तों। जिस तरह से जो है हमें हमारे शरीर के लिए हर एक नहाना धोना ज़रूरी है, उसी तरह जो है हमारे को पानी पीना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो पानी के महत्व जो है हमारी लाइफ के अंदर बहुत ही ज़्यादा है। अगर आपको जो है जैसे कि आपको स्किन संबंधित अगर रोग रहते हैं, पिंपल्स आपके फेस पे रहते हैं, आपका चेहरा जो है बहुत ज़्यादा डल हो रहा है, तब भी जो है आप पानी ज़रूर पिएँ। और पानी जो है दोस्तों कम से कम दो से तीन लीटर पानी हमें डेली पीना चाहिए। आठ से दस गिलास आप डेली यूज़ करें, डेली पिएँ, जिससे जो है आपके बॉडी के बैड टॉक्सिन्स यानी कि आपके शरीर की गंदगी जो है वो बाहर निकल जाए।
बाहर कैसे निकलती है दोस्तों? या तो यूरिन के थ्रू निकलती है या फिर स्वेटिंग के थ्रू निकलती है। पसीने के थ्रू भी हमारे जो है शरीर से गंदगी निकलती है। जो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा यूरिन पास करें और जितना ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा स्वेटिंग को भी जो है निकालने की कोशिश करें। और इससे जो है हमारा शरीर भी शुद्ध होता है, हमारे जो स्किन के पोर्स हैं वो भी खुल जाते हैं और हमारे से स्किन जो है वो डिटॉक्स होती है, हमारी बॉडी जो है वो फुली डिटॉक्स होती है। तो आप जो है पानी का यूज़ इस तरह से करें और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पानी पिए। और मेन जो टॉपिक है वह दोस्तों, मेन जो बात है कि आप जो है बासी मुँह ज़रूर पानी पिएँ। आपने देखा होगा और सुना होगा कि बासी मुँह अगर हम सुबह उठते ही जो लोग जैसे बेड टी लेते हैं वो आदत छोड़ दें। बेड टी जो है हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होती है। तो कभी भी जो है हमें सुबह बेड पे कभी भी चाय नहीं लेनी है। हमें जो है सबसे पहले जो है गुनगुना पानी दो गिलास पीने हैं और उससे जो है हमारे शरीर की जो हमारे मुंह की जो लार है वो हमारी बॉडी के अंदर जाती है, हमारे शरीर के अंदर जाती है और वो हमारी बॉडी को क्या करती है, डिटॉक्स करती है। तो हमें जो है अपनी मुँह की लार जो होती है, ये हमारी जब सुबह की लार होती है ये एंटीऑक्सीडेंट होती है और ये हमारे शरीर से बीमारियों को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देती है। तो जैसे कि अगर आपके शरीर के अंदर जैसे आपको कब्ज़ रहती है या फिर आपके शरीर में जो है पेट से संबंधित अगर आपको रोग रहते हैं तो आप जो है खाली पेट जो है पानी ज़रूर पिएं। और है दोस्तों, अगर आपके मुंह की लार जो होती है, अगर आप इसको अपने आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि जानवर जो है अपने ज़ख्म को चाट लेते हैं, इसी तरह से इसीलिए चाटते हैं दोस्तों, क्योंकि उनको जो है ये प्रकृति का एक नियम है और प्रकृति ने ही जो है हमारे शरीर के अंदर ऐसी चीज़ें दे रखी हैं, ऐसी एंटीबायोटिक्स दे रखे हैं, पर हमें जो है उनका यूज़ करना नहीं आता है। इसी तरह से आपने देखा होगा, सुना भी होगा, पहले क्या होता था कि पुराने बुज़ुर्ग जो कहते थे कि आपको अगर चोट लगी है तो एकदम से मुंह में अपनी फिंगर डाल लो और जो है आपका ब्लड भी रुक जाता था और साथ ही साथ आपको जो है उस दर्द में आराम भी मिलता था। तो ये इसीलिए होता था दोस्तों क्योंकि हमारे मुंह की लार उस चोट के कांटेक्ट में आ जाती है और वो कांटेक्ट से के आने के बाद जो है वो ज़ख्म हमारा भर जाता है। तो हमारी लार इतनी ज़्यादा बेनिफिट देती है, हमारे शरीर के किसी भी अंग के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो आप जो है जैसे आपके अगर बहुत ज़्यादा पिंपल्स हो गए हैं, कुछ लोगों को ओंठ के पास जैसे जिसको बोलते हैं कि आपने जूठा खा लिया होगा तो वो जूठ निकल आई है, उस तरह के भी अगर आपको हो गया है तो सुबह उठ के जो है आप अपने लार ज़रूर लगाएं उस पर, या आप के यहाँ पे ब्लैक सर्कल हो गए हैं आंखों के नीचे, आंखों के चारों साइड जो है आपके काले घेरे बन गए हैं, तो उन पे भी जो है आप अपनी लार का अगर यूज़ करते हैं तो आपके मुंह से आपकी जो आंखें हैं वो आपकी स्वच्छ हो जाएंगी, आंखों से ही जो है आपके ये काले घेरे जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इनको इसका यूज़ इसलिए, और लार भी जो है हमारी तभी बढ़ती है दोस्तों जब हम पानी का यूज़ अच्छे से करते हैं। अगर आप पानी जो है खूब सारा पीते हैं और बहुत अच्छे से जो है पानी का यूज़ करते हैं अपने शरीर के लिए जो है, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देगा और आपके मुंह की जो लार है या आपके शरीर के अंदर कोई भी बीमारी हो रही है उसको भी जो है होने से वह प्रोटेक्ट करेगा, बचा लेगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को subscribe करना भी ना भूलें।